नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Sangeeta's Pen में। कैसे हैं आप सभी, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखिए। तो आइए जानते हैं आज के वीडियो में पितृपक्ष के विषय में कि पितृपक्ष कब से आरंभ होगा, कब समाप्त होगा, इन दिनों हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, कौन-कौन सी ऐसी बातें हैं जो हमें बहुत ही ध्यान से करनी चाहिए, रसोई घर में क्या करना चाहिए और जो महिलाएं हैं, जो सुहागिन महिलाएं हैं उनको क्या करना चाहिए और जो और वर्किंग लेडीज़ हैं उनको किन-किन कामों में सावधानियां रखनी चाहिए। तो इन सभी जानकारियों के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें और वीडियो की सारी बात को ध्यान से सुनें। साथ ही ये भी बताऊंगी कि पूजा स्थल में यानी कि श्राद्ध पक्ष के दिनों में हमें अपने मंदिर में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। तो वीडियो में बने रहें और वीडियो को लास्ट तक अवश्य देखें। और अगर इस वीडियो में दी गई कोई भी जानकारी आपको उपयोगी लगे तो आप प्लीज़ वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और जब सब्सक्राइब करें तो ऑल बटन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे हर लेटेस्ट जानकारी, पूजा पाठ, व्रत, उपवास संबंधी संपूर्ण जानकारियाँ सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। माना जाता है कि पितृपक्ष में यानी कि श्राद्ध पक्ष में जो हमारे पितृ होते हैं वो हमारे इर्द गिर्द ही होते हैं, वो धरती लोक पर आए होते हैं इन दिनों और हमारे आसपास ही किसी न किसी रूप में होते हैं। जो पितृपक्ष यानी कि श्राद्ध पक्ष के 16 दिन होते हैं, ये दिन हमारे पितृ के निमित्त होते हैं, पितृ को समर्पित होते हैं। इन दिनों हम अपने पितृ की खुशहाली के लिए, वो प्रसन्न रहे, इसके लिए पिंडदान, तर्पण और श्राद्ध कर्म करते हैं, जिससे हमारे ऊपर अगर किसी भी प्रकार का पितृ दोष है या हमारे पितृ अप्रसन्न हैं तो प्रसन्न हो सके। तो अब जानते हैं कि श्राद्ध पक्ष कब से शुरू हो रहा है, कब समाप्त हो रहा है। अगर बात करें कि पितृपक्ष कब से शुरू होता है तो पितृपक्ष जो शुरू होता है भाद्रपद माह की पूर्णिमा तिथि से शुरू होता है और आश्विन माह की अमावस्या तिथि को समाप्त होता है। इसके अगले दिन से नवरात्रि प्रारंभ हो जाती है, जिसमें हम कलश स्थापना करते हैं और नव दुर्गा के नौ रूपों की विधि पूर्वक व्रत उपासना पूजा पाठ करते हैं। 2024 में यानी कि इस वर्ष पितृपक्ष 17 सितंबर 2024 मंगलवार से शुरू हो रहा है, यानी कि आज से शुरू हो चुका है पितृपक्ष और ये 2 अक्टूबर तक रहेगा। 2 अक्टूबर के दिन समाप्त हो जाएगा। 3 अक्टूबर से हमारी नवरात्रियां प्रारंभ हो जाएगी। अब पितृपक्ष में सबसे ज़्यादा हमारे मन में जो सवाल उठता है कि क्या पितृपक्ष के दिनों में, श्राद्ध पक्ष में हम पूजा पाठ कर सकते हैं, सूर्यदेव को अर्घ्य दे सकते हैं, क्या मंदिर जा सकते हैं? इस तरह के बहुत सारे सवाल हमारे मन में आते हैं कि हम क्या करें क्या ना करें। जैसे बहुत सी वर्किंग लेडीज़ होती हैं, महिलाएं काम पर जाती हैं तो उन्हें अपने आईब्रो वगैरह बनानी होती है, हेयर कट करना होता है, या पुरुष ऑफिस जाते हैं, जॉब पे जाना होता है, सेविंग करनी होती है, हेयर कट करने होते हैं, तो इन सारी चीज़ों को लेके हमारे दिमाग में बहुत सारे सवाल आते हैं और हम इन्हीं उलझनों में फंसे रहते हैं। तो इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर अब आगे बात कर रहे हैं कि हमें इन दिनों क्या करना है, क्या नहीं करना है। सबसे पहली बात, पूजा पाठ कर सकते हैं या नहीं कर सकते, जो हमारे मन में सबसे ज़्यादा सवाल उठता है। जी हाँ, आप इन दिनों श्राद्ध पक्ष में, पितृपक्ष में पूजा पाठ कर सकते हैं। पूजा पाठ हमारा नित्य कर्म है, नित्य पूजा होती है, संध्या वंदना होती है, पूजा होती है, पूजा कर सकते हैं हम। लेकिन कई जगहों पे ये माना जाता है कि जो सूर्यदेव को हम अर्घ देते हैं वो अर्घ हमें सूर्यदेव को नहीं देना चाहिए। सोलह दिनों तक का, जब तक का सोलह श्राद्ध लगे हैं, पितृपक्ष शुरू है, तब तक का अर्घ सूर्यदेव को नहीं देना चाहिए, क्योंकि जो जल हम सूर्यदेव को चढ़ाते हैं वो हमारे पितरों को समर्पित हो जाता है। और कई जगहों पे माना जाता है कि ऐसा कुछ नहीं होता है, हम सूर्यदेव को अर्घ दें। तो ये आप अपने आसपास या अपने घर परिवार में बात करके देख लें कि आपके साइड को या आपके घर परिवार में सूर्यदेव को इन श्राद्ध पक्ष में, पितृपक्ष में अर्घ दिया जाता है या नहीं दिया जाता है। पूजा पाठ तो आप कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे कि जो आप हेयर कटिंग है, सेविंग है या फिर आईब्रो थ्रेडिंग है, इन चीज़ों को ना ही करें तो अच्छा है। नाखून काटना, बाल काटना, इन चीज़ों को नहीं किया जाता है इन दिनों। इन चीज़ों का विशेष रूप से ध्यान दें। हम पितृपक्ष में पूजा पाठ कर सकते हैं, लेकिन व्रत उपवास नहीं कर सकते, विवाह कार्य नहीं कर सकते हैं, या नए घर में प्रवेश करना है, नया घर लिया है हमने उसमें प्रवेश करना है, गृह पूजा करनी है, ये सब कार्य नहीं होते। हाँ, अगर छोटे बच्चों का बर्थडे आ रहा है या नामकरण संस्कार आ रहा है तो उसे कर सकते हैं, लेकिन अन्नप्राशन भी हम इन दिनों नहीं करते। कई बार बहुत सारे विचार आते हैं कि क्या हम इन दिनों अन्नप्राशन कर सकते हैं बच्चे का, लेकिन नहीं करते। हाँ, नामकरण या छठी आती है तो वो तो करना होता ही है। अगर किसी बच्चे का श्राद्ध पक्ष में जन्म दिवस भी आता है तो बर्थडे छोटे रूप में मना सकता है, लेकिन बड़ा उत्सव नहीं करते। और हाँ, कुछ लोग ये भी बोलते हैं कि हम नए कपड़े ले सकते हैं या नहीं ले सकते। जी नहीं, अगर आप बड़े हैं तो कुछ दिन आप अवॉइड कीजिए नए कपड़े लेना, या आप पहले लेके रख लीजिए या फिर बाद में लीजिए। इन दिनों छोटे बच्चे हैं, उनका कोई फंक्शन आ रहा है, बर्थडे हो रहा है या स्कूल में कोई प्रोग्राम है, तो वो तो आपकी मजबूरी है कि आपको उनके लिए वो कपड़े लेने हैं। लेकिन अगर आप बड़े हैं और अभी इतनी आवश्यकता नहीं है, इतना अर्जेंट नहीं है वो कपड़ा आपके लिए, तो आप इन श्राद्ध पक्ष के बाद उन कपड़ों को ले सकते हैं। माना जाता है कि पितृपक्ष में हम जितना अपने घर के बड़े बुजुर्गों की या अन्य गरीबों की, दुखियों की, दरिद्रों की सेवा कर सके, जितना उन्हें सम्मान दे सके उतना अच्छा होता है। जीव जंतु की, पेड़ पौधों की जितनी ज़्यादा सेवा कर सके, जितना दूसरे का सहयोग कर सके, उतना अच्छा होता है। इससे हमारे जीवन में भी हमें खुशी मिलती है और अगर हम ऐसा करते हैं तो ये हमारे परोपकार को भी बढ़ाता है। साथ ही बहुत से लोग श्राद्ध पक्ष में बहुत सी चीज़ों के खाने की भी मना ही करते हैं। देखा जाता है कि इन दिनों लहसुन, प्याज, तामसिक भोजन, मांस, मदिरा, इन चीज़ों को भी छोड़ दिया जाता है। ये बहुत अच्छी बात है, जो कर सकते हैं, जो नहीं कर सकते हैं तो अब उनको मैं कुछ कह नहीं सकती। लेकिन कहा जाता है कि जितना भी हो इतने दिनों, सोलह दिनों जो पितृपक्ष है, इन दिनों और नवरात्रि के दिनों में जितना भी हो सके हमें सात्विक जीवन जीना चाहिए, तामसिक चीज़ों से दूर रहना चाहिए। जो महिलाएं होती हैं उनके मन में अक्सर ये सवाल आता है कि क्या पितृपक्ष में हम अपने मायके ससुराल जा सकते हैं। देखिए, अगर बहुत ज़रूरी नहीं है, बहुत आवश्यक कार्य नहीं है वहाँ पे मायके या ससुराल में, तो आप अपने ससुराल में ही रहें। कहा जाता है कि पितृपक्ष में जितना भी हो मायके ससुराल आना जाना ना करें तो उचित है, लेकिन बहुत ज़्यादा आवश्यक कार्य है तो मजबूरी बस आप जाना चाहते तो जा सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि जितना भी हो सके आप इन दिनों अवॉइड करें मायके ससुराल आना जाना। इसके साथ ही पितृपक्ष में जब हम खाना बनाएं तो बहुत ज़्यादा खाना बनाकर स्टोर ना करें, या बहुत ज़्यादा रॉ मटेरियल जैसे चावल उबाल के रख दिए, आटा गूँथ के रख दिया, इस तरह की चीज़ें ना करें। जो खाना आप बना के स्टोर कर देते हैं, फ्रिज में रख देते हैं, वो आपके पितरों को लगता है, पितरों को चला जाता है। तो कोशिश करें कि बासी खाना जितना भी हो कम से कम रखें। हाँ, अगर आटा बच गया है तो उसको गोल करके ना रखें, उसको ऐसे जैसे आप रोटी बनाते समय करते हैं उस तरीके से करके आटे पे हाथों की छाप लगा के रखें। कोशिश करें बासी आटा तो पहले भी नहीं रखना चाहिए। मैंने कई बार अपने वीडियो में बताया है कि रात का बचा हुआ आटा दूसरे दिन उपयोग में नहीं रखना चाहिए, इससे पितृदोष लगता है। लेकिन आप लोग अगर किसी कारण से बचाते हैं तो उसको जब भी रखें थोड़ी ऑयल लगा के, तेल लगा के उस पर अपने उंगलियों की छाप लगा के रखें। आटे को गोल बना के ना रखें, जैसे पेंट सा बना के ना रखें, उसे लंबाई में रखकर उस पर अपने उंगलियों की छाप लगा दे तब रखें। लेकिन जितना भी हो सके कोशिश करें कि कोई भी तरह का बासी खाना या आटा चावल स्टोर करके ना रखें। बस अगर कम हो रहा है तो आप दोबारा बना लीजिए, लेकिन ज़्यादा ना बनाएं। अब बात करते हैं रसोई से संबंधित नियम की। जब हम रसोई में खाना बनाते हैं, सुबह का खाना है या शाम का खाना है, सबसे पहले तो हम सुबह सबसे पहले उठकर ब्रश करके नहा के ही रसोई में प्रवेश करें। पहले तो हमें हर दिन ऐसा करना चाहिए। अगर हर दिन ऐसा नहीं कर सकते तो इन पितृपक्ष में तो हमें जो भी पितृपक्ष लगता है उसमें हमें ये कार्य अवश्य करना चाहिए कि हम सबसे पहले उठें, नहाएं, ब्रश करें, उसके बाद साफ नए कपड़े पहने, फिर अपने रसोई में किचन में प्रवेश करें। और जो हमारा रोटी बनाने का बर्तन है, तवा या जिस पर भी आप रोटियां बनाते हैं, उसे अच्छे से साफ कर लें। कई जगहों पर रात को ही तवे बर्तन साफ कर दिए जाते हैं, लेकिन अन्य बर्तन रात को साफ करने के बाद तवा अगर आप साफ नहीं करते रात को तो सुबह उठकर सबसे पहले तवा साफ कर ले, खाना फिर बनाएं। और जो भी खाना बनाएं उसमें एक रोटी, सब्जी, एक गिलास पानी निर्जुठ, जिसे अभी किसी ने चखा भी ना हो, सबसे पहले पितरों के निमित्त निकाल कर रख दे।
उसके बाद एक रोटी जो हम नियमित रूप से बनाते हैं अपने गाय के लिए, उससे बनाएं। उसके बाद आप अन्य परिवार के सदस्यों के लिए, भगवान के लिए जो भी भोग आप बनाते हैं, जो भी खाना, लंच जो भी आप बना रहे, ब्रेकफास्ट, डिनर, वो सब बनाएं। दिन का खाना भी आप जो भी बनाएं, कई जगहों पर दो समय का खाना बनता है, कई जगहों पर तीन समय का। जब भी आप खाना बनाएं साफ स्वच्छता का विशेष ध्यान दें, जूठा खाना बिल्कुल भी ना रखें। जितना भी हो ताज़ा खाना बना के स्वच्छ खाना सबसे पहले अपने पितरों के लिए निकाल दें और उसे सूर्यास्त होने से पहले गायों को खिला दें। जब आप रात को अपने रसोई के काम से फ्री हो जाए, उसके बाद एक गिलास या एक लोटा पानी आप अपने रसोई घर के दरवाजे पर या फिर अपने मंदिर के चौकी पर रख दें, क्योंकि कहा जाता है कि इस जल को हम पितरों को देते हैं, पितृ पीने के लिए आते हैं इस जल को। और ये भी माना जाता है कि जिस घर में पितरों की कृपा होती है, हमारे पितृ प्रसन्न होते हैं, उस घर में किसी भी प्रकार की कोई भी मानसिक शारीरिक परेशानियां नहीं आती, वो घर हमेशा खुशहाल होता है, उस घर में कभी कोई परेशानी नहीं आती। तो क्या जा रहा है हमारा इतना छोटा सा कार्य करने में, एक स्वच्छ बर्तन में, लोटे में, गिलास में हम पानी रख दें और सुबह उस पानी को हम किसी भी क्यारी में या गमले में डाल दें। आप चाहें तो उसे सिंक में भी डाल सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि क्यारी में या फिर गमलों में डाल। और एक खास बात, जो भी आप पितरों के निमित्त दान पुण्य करें या जल अर्पित करें, उसे दक्षिण दिशा की ओर मुंह कर कर ही अर्पण करें। जैसे हम सूर्यदेव को जल देते तो पूर्व दिशा की ओर मुंह करते हैं, लेकिन जब हम अपने पितरों के निमित्त कोई दान कार्य करते हैं, कोई पुण्य कार्य करते हैं, किसी को भी कुछ भी दे रहे हैं, तो दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके ही आप दान कार्य करें। इसके साथ ही कहा जाता है कि बहुत से लोग इन दिनों जब खाना पीने की चीज़ें बनाते हैं तो उसमें चिकनी तोरई होती है जो उसका उपयोग नहीं करते हैं, मूली का उपयोग नहीं करते हैं और बहुत से लोग इन दिनों मांस, मछली, अंडा इन चीज़ों का उपयोग भी नहीं करते। पहले तो आपको इन चीज़ों का उपयोग कभी नहीं करना चाहिए, मांस, मछली, अंडे का, लेकिन मजबूरी बस अगर कर रहे हैं, बहुत आवश्यक है, आपको डॉक्टर ने सजेस्ट किया है तो आप करते हैं, तो इन दिनों कुछ दिनों के लिए अवॉइड कर दें तामसिक चीज़ें, लहसुन, प्याज, मांस, मदिरा, इन चीज़ों को जितना ना खाएं उतना अच्छा है। तो अगर ये सारी जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में ओम नमः शिवाय अवश्य लिखें। साथ ही कमेंट में अगर आप कोई सलाह देना चाहते हैं, कोई राय देना चाहते हैं, कुछ सजेस्ट करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। और ऐसी जानकारियों के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब अवश्य करें। साथ ही कमेंट में ओम नमः शिवाय लिखें। वीडियो कैसा लगा अवश्य बताएं। अगर वीडियो थोड़ी भी अच्छा लगा हो या वीडियो में कहीं कहीं कोई भी बात आपको उपयोगी लगी हो, एक भी बात अगर आपको उपयोगी लगी हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, जिससे हर एक व्यक्ति तक ये जानकारी पहुंच सके। देखिए आज की लाइफ इतनी बिजी हो गई है कि हम हर चीज़ को नहीं कर पाते हैं या नहीं समझ पाते, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हमें कुछ चीज़ों की जानकारी ही नहीं होती है। तो इन चीज़ों का विशेष रूप से ध्यान दें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे हर किसी को ये महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिल सके।
आज का वीडियो यहीं पर समाप्त करती हूँ। आप सभी का दिन शुभ रहे, आपके पितरों का, आपके इष्ट देव की आप पर हमेशा कृपा बने रहे। ओम नमः शिवाय।